असलाम वालेकुम, वेलकम टू इटी उशान उर्दू, स्टानर्ड फोर्थ में आजन पीवियस टू पढ़ेंगे यानि की हिस्ट्री, सबक नमर ग्यारा है शाहिस्ता खान की दुर्गा, तो आज इस सबक के सवाल जवाब भल करेंगे, सबसे पहला है, कॉसेन में से मुनासि बलबास सुनकर खाली जगों को पूर कीजिए, तो पहली खाना पूरी है, शाहिस्ता खान ने डैश के कले का मुहासरा कर लिया, यह तीन आप्शन है, पुरंदर, पन्हाला और शिवनेल, तो इसका जवाब होगा पुरंदर, दूसरा है, शाहिस्ता खान ने पूरा में डै लाल महल में कयाम किया, किसरी खाना पूरी है, शेहनशा औरंग जेब ने शाहिस्ता खान की डैश रवानगी का फरमान जारी किया, आप्शन है, आसाम, करनाटक और बंगाल, तो इसमें जवाब होगा बंगाल, शेहनशा औरंग जेब ने शाहिस्ता खान की बंगाल रवान यहांपर खाना पूरी हो गई हैं. सवाल नम्र 2 है हर सवाल का जवाब एक जुम्ले में लिखिये. पहला सवाल है शाहिस्ता खान ने किन मकामात को फतह करते हुए पूना की तरफ पेश कदमी की? जवाब देख लेंगे. शाहिस्ता खान ने शिरोड, शीवापू और सासवड पर कबजा जमाते हुए पेश कदमी की दूसरा सवाल है शाहिस्ता खान की फॉज हैरान वो परिशान क्यूं हो गई थी जवाब माराठू की जंगी चालाकियों की वज़े से शाहिस्ता खान की फौज हैरान वो परिशान हो गई सवाल नमबर तीन है शाहिस्ता खान के दिल में किस बात का खौफ बैठ गया जवाब है आज उमलिया कटी है कल शिवाजी उनके जिस्न को काट डालेगा इस बात का खौफ बैठ गया एक जुम्ले के सवाल जवाब हो गए अब सवाल नमबर तीन है बजू हाथ लिखिए पहला है शेहनशा औरंग जेब को शिवाजी महाराज पर गुस्सा क्यों आया तम को वज़ा बतानी है क्यों आया शिवाजी महाराज ने शेहनशा औरंग जेब के इलाके पर हमले किये जिसकी वज़ा से शेल्जा औरंग जिब को शिवाजी महराज पर गुर्सा आया दूसरा है शाहिस्ता खान खिड़की से कूद कर फरार हो गए अग तो क्यों कूद कर फरार हो गए थे शिवाजी महराज ने शाहिस्ता खान पर हमला कर दिया जिसकी वज़े से उनकी तीन उलिया कट गए इसलिए शाहिस्ता खान अपनी जान बचाने के लिए खिड़की से कूद कर फरार हो गए तो ये थे एवियस्टू के 11 के सवाल जवाब जो इस वीडियो में हमने देख लिये हैं वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें और शेयर करें फिर मिलेंगे अगली वीडियो में तब तक के लिए खुदा आफिस